दोस्तों, अगर किसी led bulb का smd led fuse हो जाता है तो कई लोग क्या करते हैं, उस smd led को तोड़कर शॉर्ट कर देते हैं, जिससे कि led bulb ठीक हो जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा करने से कुछ घंटों या कुछ दिनों बाद फिर से अगला smd led fuse हो जाता है, क्योंकि led शॉर्ट करने से बचे हुए led में लोड बढ़ जाता है। फिर भी कई सारे लोग बार बार led शॉर्ट करते जाते हैं और बार बार बल्ब खराब होता रहता है। लेकिन दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को लास्ट तक देख लिया तो समझो आपके लिए यह सिलसिला थमने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को किसी भी led bulb का smd led fuse होने पर फ्यूज led को कैसे चेंज करते हैं, इसका बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं। जिस तरीके से कोई भी इंसान एक ही बार में अपना led bulb का led change करके करना सीख सकता है और अपने बल्ब का रिपेयर करके महीनों तक उसे यूज कर सकता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों, वैसे तो किसी भी led bulb का led change करना आसान नहीं होता, उसके लिए आपको कई सारे बातों को ध्यान में रखना पड़ता है। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लिए तो आपके लिए led change करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो दोस्तों, ये जो आप देख सकते हैं led bulb, इसमें दो led खराब है, जिसे हम चेंज करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों, जब हम अपने पहले बार इसको led को शॉर्ट किया तो यह बल्ब कुछ दिनों चलने के बाद फिर से दोबारा फ्यूज हो चुका है। और यदि हम यहाँ पर दोबारा शॉर्ट करते हैं तो फिर से यह कुछ घंटों में ही ख़राब हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे हम बार बार led शॉर्ट करते जाते हैं वैसे वैसे बाकी के बचे हुए led में लोड बढ़ता जाता है, जिस कारण से आपका बल्ब बार बार फ्यूज होता रहता है। तो दोस्तों, इस सिलसिला को रोकने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें का जो खराब led है उसको हम चेंज करना सीखेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या करना होगा, आपको led change करने के लिए जो led प्लेट लगा हुआ है उसे आपको पहले बाहर निकालना होगा। तो हमने इस तरह से इसका जो वायर है उसको अलग कर दिया है और इसका प्लेट को इस तरह से स्क्रू निकाल कर बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों, led change करने से पहले आपको कई बातों को ध्यान में रखना पड़ता है, जैसे कि ये जो led प्लेट है वह नाइन वाट बल्ब का है, मगर इसमें सात led लगा हुआ है। आपने देखा होगा कि नाइन वोल्ट का जो बल्ब होता है उसमें नौ led लगा होता है या किसी में अट्ठारह led लगा होता है, मगर इसमें सात led ही लगा हुआ है। तो दोस्तों, इसमें का जो led लगा हुआ है वह तीन वाट का है। तो दोस्तों, आपको सेम वाट का ही led change करना है। तो हमारे पास दूसरे खराब बल्ब का एक प्लेट है जिसमें का कुछ led खराब है और कुछ सही है, और इसमें का दोस्तों जो led है वह तीन वाट का ही है। तो आपको क्या करना है, आपको जितने वाट का आप led change करना चाहते हैं उतने वाट का ही आपको led change करना होगा। यानी कि आप नौ वाट का led bulb में तीन वाट का जो led लगा हुआ है तो आपको सेम तीन वाट का ही led लगाना है, आपको कम वाट का नहीं लगाना है। तो दोस्तों, आपको लगाने से पहले, चेंज करने से पहले आपको जो led लगाना चाहते हैं उसे आपको इस तरह से चेक करके देख लेना है।
तो आपको 9 वोल्ट की बैटरी से एलईडी को चेक करके देख लेना है जिसको आप लगाना चाहते हैं, क्योंकि दोस्तों इससे क्या होगा कि अगर आप ख़राब एलईडी चेंज कर देते हैं, लगा देते हैं, तो आपको बाकी बाद में आपको परेशानी होगा। तो आपको पहले चेक कर लेना है। और आपको यहाँ पर एक इस तरह का चिमटी की आवश्यकता होगा एलईडी चेंज करने के लिए, और इस तरह का जो स्प्रिंग वाला चिमटी है उसका भी आपको आवश्यकता होगा। आपको प्लास्टिक का नहीं लेना है, आप किसी भी तरह का इस तरह का चिमटी ले सकते हैं। और आपको एक सोल्डरिंग आयरन की आवश्यकता होगा जो आपके पास होगा ही। तो दोस्तों इन तीनों चीज़ों की मदद से आपको एलईडी चेंज करना है यहाँ पर। और दोस्तों एलईडी चेंज करते समय आपको जो बातें मैं जो बातें मैंने आपको बताया उस बातों को ध्यान में रखना है, ये सारी काम आपको फटाफट करना है। तो इस तरह से आपको जो एलईडी प्लेट है उसे यहाँ पर लगा लेना है। पहले हम यहाँ पर एलईडी निकालेंगे, तो जो सोल्डरिंग आयरन का बीचों बीच में यहाँ पर आपको इस प्लेट को यहाँ पर दबाकर रख देना है और कुछ मिनट में ही यह गर्म हो जाता है। और गर्म होने पर दोस्तों आपको सभी एलईडी को यहाँ से इस, इस वाली चिमटी के थ्रू पकड़ पकड़ कर उठा कर यहाँ का यहाँ से निकाल लेना है। तो दोस्तों यहाँ का जो एलईडी हम निकाल रहे हैं उसको हम अपने led bulb में भी चेंज करेंगे। तो इस तरह से आप हिट करके जो एलईडी है उसे smd led को इस तरह से निकाल सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमने एलईडी को निकाल लिया है और हमें यहाँ पर सिर्फ दो ही smd led की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा जो बल्ब है उसमें दो एलईडी ख़राब है, उसको हम चेंज करेंगे। तो हम इसमें का सिर्फ दो ही smd led यहाँ पर यूज करेंगे। तो हमने यहाँ पर किसी ख़राब प्लेट से एलईडी तो निकाल लिए हैं। अब हम हमारे जो बल्ब है जिसमें हम एलईडी चेंज करना चाहते हैं उसमें एलईडी चेंज करेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान देना है, जो एलईडी होता है उसमें प्लस माइनस होता है। दोस्तों जो छोटा वाला हिस्सा होता है वह प्लस होता है और जो बड़ा वाला हिस्सा होता है वह माइनस होता है। आपको इस बात को याद रखना है, क्योंकि दोस्तों आपको प्लस को प्लस की तरफ और माइनस को माइनस की तरफ रख कर लगाना है। अगर आप गलत लगाएंगे तो आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा। और इसी प्रकार से इसका जो प्लेट होता है आप देख सकते हैं, जो चौड़ा वाला भाग होता है वह माइनस का होता है और जो कम चौड़ा वाला भाग होता है वह प्लस का होता है। तो आपको सेम इसी प्रकार से जो एलईडी आप लगाना चाहते हैं, लगाते समय आपको ध्यान देना है, प्लस को प्लस की तरफ रखना है और माइनस को माइनस की तरफ रखना है। यानी कि जो ज़्यादा चौड़ा वाला भाग है उस एलईडी का, उसको प्लेट का जो ज़्यादा चौड़ा वाला भाग है वहाँ पर रखना है और कम चौड़ा वाला भाग को कम चौड़ा वाला की तरफ रखना है, यानी कि प्लस को प्लस की तरफ ही रखना है। तो चलिए हम यहाँ पर एलईडी चेंज करते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से हम सोल्डरिंग आयरन को ऑन कर दिए हैं और इस तरह से प्लेट को बीचों बीच यहाँ पर इस चिमटी के थ्रू दबाकर यहाँ पर प्रेस करेंगे। दोस्तों यह कुछ मिनट के अंदर ही गर्म हो जाएगा और यहाँ पर आपको सभी काम फटाफट से करना है। अगर आप ज़्यादा हीट कर देंगे तो पहले का जो एलईडी लगा हुआ है वह हीट होकर ख़राब भी हो सकता है। आपको यहाँ पर फटाफट काम करना है आपको। तो दोस्तों यहाँ पर हीट हो चुका है, तो यहाँ पर पहले हम इसको पहले क्लीन कर लेते हैं। जहाँ पर हम एलईडी चेंज करने वाले हैं, यहाँ पर पहले का जो रांगा लगा हुआ है उसे पहले क्लीन कर लेते हैं इस तरह से। और यहाँ पर दोस्तों सोल्डरिंग आयरन हमारा बहुत गर्म हो चुका है जो प्लेट है, तो हम यहाँ से ऑफ कर देते हैं क्योंकि कुछ सेकंड तक तो यहाँ पर हमारा जो प्लेट है वह गर्म रहेगा। तो हम यहाँ पर प्लस और प्लस माइनस को देख लेते हैं पहले जो SMD led उसका। तो आपको इस तरह से देख लेना है, प्लस को प्लस की तरफ और माइनस को माइनस की तरफ इस तरह रखना है और इस चिमटी के थ्रू आपको एडजस्ट कर लेना है, आपको बीचों बीच लगाना है। अगर आप हल्की सी भी इधर उधर लगा देंगे तो आपका एलईडी ग्लो नहीं करेगा। अब हम इसके बाद जो दूसरा एलईडी है दोस्तों उससे भी यहाँ पर इसका प्लस माइनस देख लेते हैं और देखकर इस चिमटे के थ्रू पकड़कर यहाँ पर लगा देते हैं। तो दोस्तों इसके बाद आपको एडजस्ट कर लेना है, बीचों बीच रखना है। अगर हल्का सा भी इधर उधर हुआ तो एलईडी शॉर्ट हो सकता है, आपका एलईडी नहीं ग्लो करेगा। और दोस्तों आपको मेन बात यह याद रखना है, आप ज़्यादा देर तक हीट ना करें। जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने यहाँ पर ज़्यादा हीट होने पर सोल्डरिंग आयरन को ऑफ कर दिया है। अगर मैं ज़्यादा देर तक हीट करके इसमें एलईडी चेंज करूँगा तो बाकी का जो एलईडी होगा वह ख़राब हो सकता है। आपको इस बात का ध्यान देना है। तो हमने यहाँ पर एलईडी को चेंज कर लिया है दोस्तों। अब इसका कनेक्शन भी कर देते हैं इस तरह से, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम इसका सप्लाई देंगे और आपको दिखाएंगे कि जो हमने एलईडी यहाँ पर चेंज किया है वह ग्लो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो हमने यहाँ पर होल्डर में लगा दिया दोस्तों। अब अपने इस सीरीज बोर्ड में यहाँ पर सप्लाई देंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सप्लाई दे देते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो led bulb है वह ग्लो कर रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नीचे का दो एलईडी हमने यहाँ पर चेंज किए थे वह भी ग्लो कर रहा है साथ में। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से जो तरीके मैंने आपको बताया हूँ उस तरीके से आप अपने बल्ब का एलईडी चेंज कर सकते हैं और चेंज करके आप अपने बल्ब का जो लाइफ है उसे बढ़ा सकते हैं, बार-बार ख़राब होने से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।